नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। एक बहुत ही बेहतरीन और महत्वपूर्ण सेशन के साथ आपके सामने उपस्थित हैं। असल में आज से पहले भी एक सेशन हम आपके साथ साझा कर चुके हैं, जिसके अंदर बताया गया था कि एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में ईरान के राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी उनकी मृत्यु हो गई है और इस खबर को पूरी दुनिया के अंदर बहुत महत्वपूर्ण खबर के रूप में देखा गया था, क्योंकि अब जो खबर इससे जुड़ी हुई हम आज देखने वाले हैं वो है कि ईरान के राष्ट्रपति जहां मारे गए थे या कहें कि जहां पर इनका हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ था, उस जगह पर मोसाद का एक बहुत बड़ा वर्चस्व था, मोसाद का गढ़ हुआ करता था। वो इलाका कहां पर इनकी मृत्यु हुई थी आज के सेशन में जानेंगे। मोसाद जो कि दुनिया की सबसे खूफ खतरनाक खुफिया एजेंसी मानी जाती है, इजराइल की खुफिया एजेंसी है मोसाद, उसके बारे में आज चर्चा करेंगे और क्यों जो है बातें चल रही हैं इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू के अरेस्ट के बारे में। 19 मई को रईसी का हेलीकॉप्टर ईरान अजरबैजान बॉर्डर के पास क्रैश हुआ था। असल में एक डैम बांध का उद्घाटन करने के बाद ये लौट रहे थे। तीन हेलीकॉप्टर टोटल थे, दो हेलीकॉप्टर निकल जाते हैं और इब्राहिम रईसी वाला हेलीकॉप्टर जो है उसको हार्ड लैंडिंग का सामना करना पड़ता है और वो हेलीकॉप्टर क्रैश हो जाता है। ईरान के तबरिज शहर में राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी समेत हेलीकॉप्टर क्रैश में मारे गए सभी नौ नौ लोगों की अंतिम यात्रा निकाली गई है। न्यूज़ एजेंसी है ईरान की, उसके मुताबिक यात्रा के दौरान लाखों लोगों की भीड़ सड़कों पर उतर आई थी। लोगों के हाथ में रईसी की तस्वीर और ईरान का झंडा था। राष्ट्रपति को विदाई देते वक्त शहर के लोग रोते नजर आए। ईरान में राष्ट्रपति की मौत पर पाँच दिन के शोक की घोषणा की गई है। तबरिज शहर में अंतिम यात्रा के बाद राष्ट्रपति के शव को तेहरान लाया गया। तेईस मई को उन्हें ईरान के मशहद शहर में दफनाया जाएगा। यह वही शहर है जहां रईसी का जन्म हुआ था, यानी कि जहां ये जन्मे थे उसी शहर में इनको दफनाया जाएगा। इनकी अंतिम यात्रा की कुछ तस्वीरें सीधे ईरान से आप देख सकते हैं, किस प्रकार से लोग अपने नेता के लिए रो रहे हैं, किस प्रकार से लोग जो हैं उनकी अंतिम यात्रा उनके दर्शन में शामिल होने आए हैं। असल में ईरान के अंदर किसी व्यक्ति के मरने पर कौन कितने लोग ज़्यादा इकट्ठे होते हैं, इससे उस व्यक्ति की लोकप्रियता का अंदाज़ा लगाया जाता है। तो ये जो लोगों की भीड़ जो आपको सड़कों के ऊपर दिखाई दे रही है, जो कि जिसका कहीं कोई अंत दिखाई नहीं देता है भीड़ का, उसके उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितने लोकप्रिय ये नेता हुआ करते थे। इनकी इनको श्रद्धांजलि देने के लिए पूरे देश से जगह जगह से लोग जो हैं इकट्ठे हुए हैं। ईरान की सड़कें भरी हुई नज़र आई थीं जब इनकी अंतिम यात्रा निकाली गई थी। अब थोड़ी सी बात करते हैं इनके चॉपर क्रैश के बारे में। इनका जो हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ था वो क्या उसके पीछे मोसाद है, क्योंकि मोसाद का एंगल कहाँ से निकल कर आया था इसको समझने के लिए हमें देखना पड़ेगा इसका मैप और समझनी पड़ेंगी सारी की सारी जियोपॉलिटिक्स जो है अज़रबैज़ान का इसके अंदर क्या हाथ हो सकता है, ईरान, अज़रबैज़ान और ईरान के रिश्ते कैसे थे, इजराइल और अज़रबैज़ान के रिश्ते और साथ में इजराइल और ईरान के रिश्ते जो हैं किस प्रकार के थे, इन सब चीज़ों को समझना होगा। राष्ट्रपति की मौत की जांच के नतीजे अभी आने बाकी हैं, लेकिन बड़ा सवाल क्रैश साइट अज़रबैज़ान को लेकर है। ईरान के पड़ोसी देश अज़रबैज़ान से तनावपूर्ण संबंध रहे हैं। ईरान का जो पड़ोसी देश है अज़रबैज़ान, जिनके राष्ट्रपति के साथ ही रईसी जो हैं वो खुद भी जाकर एक बांध का उद्घाटन कर रहे थे, उस देश अज़रबैज़ान के साथ ईरान के संबंध अच्छे नहीं रहे हैं, बल्कि तनावपूर्ण रहे हैं। अज़रबैज़ान मध्य एशिया का इकलौता मुस्लिम देश है जिसके इजराइल के साथ दोस्ताना रिश्ते रहे हैं। बाकी जितने भी देश हैं मध्य एशिया, मिडिल ईस्ट के जो मुस्लिम देश हैं, उनमें ज़्यादातर देशों के इजराइल के साथ संबंध अच्छे नहीं हैं, क्योंकि इजराइल और मुस्लिम जगत के बीच में काफ़ी बड़ा टसल रहता है। रईसी का हेलीकॉप्टर अज़रबैज़ान के पास क्रैश हुआ, वो पहाड़ी वाला दुर्गम इलाका इजरायली खुफिया एजेंसी मोसाद का गढ़ रहा है। यहाँ पर मोसाद के कई खुफिया एजेंट सक्रिय हैं। पिछले साल ईरान ने अज़रबैज़ान में रहकर इजराइल के लिए जासूसी करने के आरोप में एक महिला समेत चार लोगों को फांसी दे दी थी। अब समझने का प्रयास करते हैं थोड़ा सा इस मैप के माध्यम से कि क्या कुछ रहा है। आपको ये जगह दिखाई देती है, ये देश है जिसका नाम है अज़रबैज़ान। अज़रबैज़ान और दूसरा देश है अर्मेनिया। अर्मेनिया और अज़रबैज़ान के बीच में कन्फ्लिक्ट की स्थिति रहती है, दोनों देशों के बीच में लड़ाई रहती है। एक रीजन है, एक जगह है जिसको जानते हैं नागोर्नी काराबाख के नाम से। तो नागोर्नी काराबाख का जो रीजन है वो डिस्प्यूटेड रीजन है अज़रबैज़ान और अर्मेनिया के बीच में। ईरान और अज़रबैज़ान के बीच में ये जो डैम बन रहा था, इसी डैम के उद्घाटन के लिए गए हुए थे। तो अर्मेनिया अज़रबैज़ान जो दोनों देश हैं आपस में लड़ रहे हैं, अभी तक इनका कोई डिस्प्यूट रिजोल्यूशन नहीं हुआ है। नागोर्नी काराबाख वाला जो रीजन है उसके पीछे डिस्प्यूट है और दुनिया भर के अंदर जहां भी डिस्प्यूट होता है वहां पर रसिया और अमेरिका का आना तय है। तो अज़रबैज़ान और अर्मेनिया की यदि बात करें तो अर्मेनिया एक ऐसा देश बना जिसके समर्थन में रसिया निकल कर आया। रसिया इसका समर्थन करता था और अज़रबैज़ान का समर्थन करने के लिए सीधे-सीधे अमेरिका आ गया। अमेरिका के साथ में इजराइल का आना तय था। तो ऐसी स्थिति में जब अमेरिका अज़रबैज़ान के समर्थन में रहता है तो इजराइल की जो खुफिया एजेंसी है उसकी एंट्री अज़रबैज़ान के अंदर हो जाती है और ये जो पूरा क्षेत्र है इसके अंदर निगरानी रखने के लिए अज़रबैज़ान का सहारा लिया जाता है अमेरिका की खुफिया एजेंसियों के द्वारा और इजराइल की खुफिया एजेंसियों के द्वारा। इसीलिए कहा जा रहा है कि जिस जगह पर यह दुर्घटना हुई है वो मोसाद का गढ़ रह चुकी है। मोसाद का गढ़ यानी कि सीधे सीधे अमेरिका और इजराइल के कंट्रोल में ये पूरा का पूरा एरिया हुआ करता था। अब ईरान और इजराइल के जो संबंध हैं वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं। पिछले दिनों देखने को मिला था कि ईरान के द्वारा इजराइल के ऊपर गोले बरसाए गए थे। उससे भी पहले इजराइल के द्वारा ईरान के जो एक हेड हेडक्वार्टर बना हुआ था सीरिया नाम नाम के देश के अंदर, सीरिया के अंदर ईरान का एक हेडक्वार्टर क्वार्टर था जहां पर इनके रिवॉल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स रहते थे। उस बिल्डिंग के ऊपर इजराइल के द्वारा बम बरसाए जाते हैं जहां पर ईरान के कमांडर्स की मौत हो जाती है और उसी के बदले में ईरान के द्वारा इजराइल के ऊपर बम बरसाए जाते हैं। हालांकि अमेरिका के द्वारा काफ़ी ज़्यादा धमकियां दी गई थीं ईरान के लिए कि यदि आपने ऐसा किया कुछ तो आपको काफ़ी गंभीर परिणाम इसके भुगतने होंगे, लेकिन बावजूद तमाम धमकियों के ईरान इजराइल के ऊपर हमला करता है और साथ में पूरी बेखौफी से बता देता है कि हम किसी से डरने वाले नहीं हैं। दुनिया को एक संदेश जाता है कि अमेरिका का जो वर्चस्व है वो पूरी तरह से अब कम होता जा रहा है। दुनिया के तमाम देशों के अंदर राष्ट्रपति जो बाइडन का जो फेलियर है उसको अमेरिका के प्रभुत्व को कम करने के लिए ही देखा जा रहा है। ऐसी स्थिति में अमेरिका को ये बर्दाश्त कर पाना कहीं भी पॉसिबल नहीं था। और जो इजराइल है, इजराइल के ऊपर जो हमले किए गए थे, इजराइल पहले ही ईरान को धमकी दे चुका था कि यदि हमारे ऊपर कोई हमला होता है तो हम इसका बदला लेंगे। जब सारी बातें मिल जाती हैं, अज़रबैज़ान के अंदर मोसाद की एक अच्छी पकड़ है और साथ में धमकी है कि ईरान से बदला लिया जाएगा, तो उसी से इसको जोड़कर देखा जा रहा है कि जो हेलीकॉप्टर निकला था इस डैम के उद्घाटन के बाद वो क्रैश होता है। हालांकि तीन जो हेलीकॉप्टर थे वो निकले थे यहाँ पर, तीन हेलीकॉप्टर में सेम हाइट पर सेम रूट लेकर जब निकले थे तो तीन हेलीकॉप्टर में से एक हेलीकॉप्टर ही दुर्घटनाग्रस्त होता है और वो हेलीकॉप्टर वो वाला होता है जिसके अंदर ईरान के राष्ट्रपति जो हैं वो सफ़र कर रहे होते हैं अपने तमाम जो मंत्री लोग थे उनके साथ, यानी कि इजरा ईरान के जितने भी अच्छे लोग थे, देश के अंदर अपना दबदबा रखने वाले, देश को चलाने वाले जो प्रभावशाली लोग थे, उन लोगों को निकल उन लोगों को लेकर निकलने वाला हेलीकॉप्टर ही क्रैश हो जाता है। आपकी क्या राय है इस बारे में कमेंट के माध्यम से आप ज़रूर बता सकते हैं। अब रसिया जो है वो कहाँ बीच में आता है? रसिया जो है उसके द्वारा कहा गया है, Russia says after Raisi crash that US undermined aviation safety with sanctions, कि जब से अमेरिका के द्वारा सैंक्शंस लगाए गए हैं ईरान के ऊपर तो इनकी जो एविएशन सेफ्टी है वो पूरी तरह से खतरे के अंदर अमेरिका के द्वारा डाली गई है। अमेरिका के ऊपर एक ये सीधा सीधा आरोप है कि अमेरिका ने ईरान की जो एविएशन सेफ्टी है उसके साथ खिलवाड़ किया है। ऐसा क्यों है? क्योंकि ईरान की सेना के द्वारा या कहें कि ईरान के द्वारा जिस हेलीकॉप्टर के अंदर रईसी खुद बैठे हुए थे वो भी अमेरिका द्वारा निर्मित अमेरिका की जो बेल कंपनी है उस बेल कंपनी का टाइप 212 हेलीकॉप्टर था जिसके अंदर ये सफ़र कर रहे थे। जब से अमेरिका ने प्रतिबंध लगाए हैं ईरान के ऊपर, उसके बाद से लेकर अब तक जो जितने भी हेलीकॉप्टर्स थे या फिर किसी समय पर ईरान और अमेरिका के जब अच्छे रिश्ते हुआ करते थे उस समय पर अमेरिका से ईरान ने जितने भी हथियार, इक्विपमेंट्स, हेलीकॉप्टर, हवाई जहाज, मिसाइल्स वगैरह ली थी, उनकी रिपेयरिंग के लिए कल पुर्जे देने अमेरिका ने बंद कर दिए थे। रसिया इस तरह से ईरान के समर्थन में उतरा। इतना ही नहीं, बात करते हैं थोड़ी सी चाइना के बारे में। चीन का जो अखबार है ग्लोबल टाइम्स, इसको चीन का सरकारी अखबार ही माना जाता है कि जो सरकार कहती है वही इसके अंदर छपता है। चीन का जो अखबार है ग्लोबल टाइम्स, उसने यहाँ तक का दावा कर दिया कि इजराइल ही रईसी की हत्या में शामिल है। पूरी दुनिया के द्वारा सिर्फ ये अभी तक अंदाजा ही लगाया जा रहा था कि इजराइल की खुफिया एजेंसी शामिल हो सकती है, लेकिन चीन एक कदम आगे निकलकर साफ-साफ कहता है कि इजराइल ही रईसी की हत्या में शामिल है। हो सकता है उन्हें कुछ और इनपुट्स मिले हों, हालांकि अभी ये सिर्फ आशंकाएं हैं कि मोसाद, सीआईए या फिर अज़रबैज़ान ने रईसी की हत्या की साजिश रची हो, ऐसा कहना है पासा का। आगे बात करें, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैं, अंतर्राष्ट्रीय मामलों के जानकार हैं, नाम है जिनका ए के पासा। वो कहते हैं असल बात यह है कि कई सालों से ईरान और अज़रबैज़ान के ताल्लुक खराब हैं। अज़रबैज़ान और अर्मेनिया के बीच जमीन के विवाद को लेकर इजराइल और अमेरिका अज़रबैज़ान का समर्थन करते हैं। मोसाद अज़रबैज़ान में बहुत सक्रिय है। हो सकता है कि बांध के उद्घाटन के कार्यक्रम के दौरान जितनी देर रईसी का हेलीकॉप्टर रुका रहा हो, उस दौरान मोसाद ने हेलीकॉप्टर का कोई पुर्जा निकाल लिया हो। किसी भी तरह से मोसाद के जो खुफिया एजेंट्स हैं वो ईरान, ईरान के राष्ट्रपति के हेलीकॉप्टर के पास पहुंचकर कोई पुर्जा बदल लिया हो। ऐसी स्थिति में जब ये सब सवाल चल रहे हैं, इसमें एक और कॉन्स्पिरेसी थ्योरी जो है वो अपना जन्म लेती है। कहा जाता है कि लेज़र बीम का इस्तेमाल किया गया है स्पेस से, अंतरिक्ष से लेज़र बीम के माध्यम से इनका जो रईसी का चौपर था, रईसी का जो हेलीकॉप्टर था, इसके ऊपर लेज़र बीम डालकर इसको इसके संपर्क में या कहें इसके जो इसके अंदर जो तकनीकी लगी हुई थी उस तकनीक से छेड़छाड़ करने के बाद इस हेलीकॉप्टर को क्रैश कराया गया है, क्योंकि ऐसा पहले भी इजराइल की खुफिया एजेंसी के द्वारा किया जा चुका है। पहले भी जब इजराइल के न्यूक्लियर साइंटिस्ट फ़कीर जादे की हत्या की गई थी तो तब जो बात निकलकर सामने आई थी पूरी की पूरी पुष्टि के साथ, पूरी जांच के बाद, कि इजराइल की खुफिया एजेंसी ने सैटेलाइट की मदद से इनकी कार का काफिला, मतलब पृथ्वी के ऊपर सैटेलाइट की मदद से इनके ऊपर ड्रोन के माध्यम से बंदूक चलाई थी। बंदूक चलाने के बाद इतना सटीक निशाना लगा था कि इनकी मौत वहीं हो चुकी थी। ये जो हैं ईरान का जो परमाणु कार्यक्रम चल रहा है उसके बहुत महत्वपूर्ण वैज्ञानिक हुआ करते थे और डर था अमेरिका को कि कहीं ईरान अपना परमाणु बम बना ना ले। एक और कॉन्स्पिरेसी थ्योरी चल रही है, वो चल रही है कि ईरान का, ईरान के अंदर जो सर्वोच्च नेता हैं, जो सुप्रीम लीडर हैं ईरान के धार्मिक आधार पर, असल में ईरान के अंदर राष्ट्रपति का जो पद होता है उससे ऊपर भी एक पद होता है जिसको कि सुप्रीम लीडर के नाम से हम जानते हैं। सुप्रीम लीडर यहाँ के फिलहाल हैं अली खामनेई। अली खामनेई जो हैं वो हैं सुप्रीम लीडर, और जो रईसी हुआ करते थे, अली खामनेई के ही राइट हैंड हुआ करते थे। ऐसी स्थिति में जब राष्ट्रपति बनने का, बनने की बात आई थी तब अली खामनेई ने सीधे-सीधे रईसी को राष्ट्रपति बनाया था। बताया जाता है कि इसी बात से नाराज हो गए थे खामनेई के बेटे, सुप्रीम लीडर के बेटे, नाम है जिनका मजताबा। मजताबा जो है वो नाराज हुए थे और कहा जाता है कि मजताबा ही अब विरोधियों के साथ मिलकर इनकी हत्या के लिए जिम्मेदार हैं। ऐसी भी बातें ईरान के अंदर चल रही हैं। हालांकि ईरान के अंदर रईसी के पोस्टर कुछ इस प्रकार से दिखाए जा रहे हैं कि रईसी जो हैं अब पहुंच चुके हैं जन्नत के अंदर और जन्नत के अंदर जो इनके लीडर हुआ करते थे, इनके जो कमांडर हुआ करते थे, मिलिट्री कमांडर, उनके साथ कुछ इस प्रकार से स्वागत किए जा रहे हैं। सरकार के द्वारा कुछ इस प्रकार के पोस्टर्स लगाकर पूरी देश को, दुनिया को दिखाया जा रहा है कि इब्राहिम रईसी एक शहीद हैं और देश के लिए उन्होंने अपनी जान दी है और लोग जो हैं कुछ इस प्रकार से रोते हुए दिखाई दे रहे हैं। इस तस्वीर के अंदर जो आपको व्यक्ति रोते हुए दिखाई दे रहे हैं ये असल में कोई और नहीं है, जब रईसी राष्ट्रपति हुआ करते थे उस समय ये हुआ करते थे ईरान के उपराष्ट्रपति, नाम है इनका मोहम्मद मुखबर, जो कि फिलहाल वाइस प्रेसिडेंट हुआ करते थे और इनकी मौत के बाद अब कार्यवाहक राष्ट्रपति जो हैं वो ईरान के बन चुके हैं। रईसी की मौत पर कुछ इस प्रकार से फूट फूट कर रोते हुए दिखाई दिए थे। इतना ही नहीं, यूनाइटेड नेशंस उसने भी श्रद्धांजलि के तौर पर अपने झंडे को आधा झुकाया। भारत के द्वारा भी अपनी श्रद्धांजलि के अंदर डॉक्टर एस जयशंकर साहब सीधे भारत के अंदर स्थित जो ईरान का दूतावास है वहां जाते हैं और अपनी कंडोलेंसेस जो है वो लिख कर आते हैं। लिख कर आने के बाद भारत के द्वारा भी अपने देश के अंदर यानी कि भारत में एक दिन का राष्ट्रीय शोक घोषित किया जाता है और जो भारत की महत्वपूर्ण इमारतें हैं, जो भी सरकारी बिल्डिंग्स हैं, उनके ऊपर जो भारत का ध्वज होता है उसको आधा ही फहराया जाता है, जिससे कि हम दिखा सकें कि ईरान के हम पूरी तरह से साथ हैं। और हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट हैं इंडिया के जगदीप धनखड़ साहब, वो भी 22 मई को ईरान पहुंचने वाले हैं। ईरान पहुंचकर अपनी शोक संवेदनाएं, कंडोलेंसेज जो हैं वो व्यक्त करने वाले हैं। इसी बीच एक खबर अमेरिका की तरफ से भी निकल कर आती है कि अमेरिका के जो विदेश मंत्री हैं एंटनी ब्लिंकन, उनको अमेरिका के अंदर ही घेर लिया जाता है। एक स्टेटमेंट इनके द्वारा दिया जाता है जिसके डिफेंस में इन्हें घेर लिया जाता है। संसद का जो इनका सीनेट, जो अपर हाउस होता है, उसके अंदर बुलाकर इन्हें कहा जाता है। असल में जब खबर आपके साथ साझा की थी कि क्या कुछ हो रहा है, तो पूरी दुनिया के तमाम देशों के द्वारा अपने श्रद्धा सुमन श्रद्धांजलि दी गई थी, तमाम देशों के द्वारा ट्वीट किया गया था। लेकिन अमेरिका और अमेरिका के जितने भी साथी देश हैं, चाहे इजराइल हो, चाहे फ्रांस हो, चाहे यूके हो, चाहे अन्य कोई देश हो जो कि अमेरिका के साथ समर्थन रखता है, ऑस्ट्रेलिया, जापान जैसे जो देश हैं, उन्होंने कोई किसी प्रकार की संवेदनाएं व्यक्त नहीं की थी, किसी तरह का कोई कंडोलेंस मैसेज नहीं आया था। लेकिन उसके बाद अमेरिका के द्वारा एक ट्वीट आता है, US condolences for Raisi's reflect a डेलिकेट डिप्लोमेटिक रिचुअल। कुल मिलाकर हमारा जो डिप्लोमेटिक रिचुअल है, अमेरिका के द्वारा कहा गया कि डिप्लोमेटिक रिचुअल के तौर पर हम जो हैं कंडोलेंसेज अपनी देते हैं, अपनी श्रद्धांजलि हम रईसी को देते हैं। और इस स्टेट के स्टेटमेंट के बाद क्रिटिसिज्म शुरू होता है अमेरिका की सरकार का। आप देखते हैं ये द, ये टॉम कॉटन नाम के एक सीनेटर हैं, यानी कि सांसद हैं ये अमेरिका के अंदर, अमेरिका के सांसद, वरिष्ठ सांसद हैं ये। इनके द्वारा कहा जाता है under the butcher of Tehran, butcher of Tehran यानी कि तेहरान का कसाई। अब ये तेहरान का कसाई कौन है? तो तेहरान का कसाई इब्राहिम रईसी को बोला जाता है। इब्राहिम रईसी असल में 2019 से लेकर 2021 तक ईरान के चीफ जस्टिस रह चुके हैं। चीफ जस्टिस जिस समय ये रहे थे उस समय ईरान के अंदर जो कट्टरपंथी जो मुस्लिम कानून है, शरिया कानून है, उनको लागू कराया गया था। जो जर्नलिस्ट हैं, देश के जर्नलिस्ट हुआ करते थे, देश के अंदर लगभग 4000 से ज़्यादा लोगों को सीधे सीधे फांसी की सज़ा इनके द्वारा सुनाई गई थी। कोई व्यक्ति यदि मानवाधिकारों की बात करता था तो उसको फांसी पर लटका दिया जाता था। कोई हिजाब के बारे में कुछ बोलता था, हिजाब का हिजाब का विरोध यदि कोई करता था तो उसको भी फांसी पर लटका दिया जाता था। तमाम महिलाओं के ऊपर अत्याचार किए गए थे और 4000 से ज़्यादा लोगों को फांसी की सज़ा इनके द्वारा सुनाई गई थी। इसीलिए पश्चिमी जगत के अंदर इन्हें बूचर ऑफ तेहरान के नाम से जाना जाता है और इस नाम को लेकर ही कहा गया कि बूचर ऑफ तेहरान को लेकर एक आतंकी इनको बताया गया बताया गया कि जो अमेरिकन लोग हैं उनके खून से इस व्यक्ति के हाथ सने हुए हैं, ऐसी व्यक्ति को आप कंडोलेंस कैसे दे सकते हैं। इतना ही नहीं, इस ये जो मीटिंग आपको दिखाई देती है इसके अंदर एक तरफ बैठे हुए हैं, इनके सामने की तरफ बैठे हुए हैं अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन। विदेश मंत्री से सीधे सीधे पूछा जाता है, यस्टरडे इस State Department issued a statement mourning the death of Iranian President Raisi, a mass murderer. इनको बताया जाता है मास मर्डरर। मास मर्डर बताया जाता है कि एक मास मर्डरर जो है उसने जिसने टारगेट किया था, धमकाया था एंड अटैक्ड अमेरिकन्स, अमेरिकन्स को धमकाया था, उसकी मौत पर आप कंडोलेंस कैसे दे सकते हैं, उसकी मौत पर श्रद्धांजलि आप कैसे दे सकते हैं। तमाम जो सीनेटर्स हैं उनके द्वारा ये बातें जो है कही गई। यूनाइटेड नेशंस के अंदर, यूनाइटेड नेशंस यूएन के अंदर भी एक शोक सभा रखी गई और शोक सभा के अंदर शोक सभा रखने के बाद शोक सभा के अंदर दो मिनट का मौन भी रखा गया था। जैसे ही ये मौन की खबर निकलकर आती है, इजराइल भड़क जाता है, इजराइल नाराज हो जाता है और तमाम देश नाराज हो जाते हैं कि आप इस तरह से कैसे कर सकते हैं। आप चर्चा करते हैं थोड़ी सी इजराइल के राष्ट्रपति बेंजामिन नेतन्याहू के अरेस्ट के बारे में कि इनके अरेस्ट के बारे में क्या कुछ चल रहा है। आप देखते हैं एक्सक्लूसिव इंटरव्यू। इंटरव्यू के अंदर आईसीसी प्रोसिक्यूटर यानी कि आईसीसी की आईसीसी, आईसीसी मतलब है आईसीसी का इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट। असल में नीदरलैंड्स के शहर द हेग में, हेग में स्थित है दो कोर्ट, दो कोर्ट जिनमें एक को आप जानते हैं यूनाइटेड नेशंस का कोर्ट है जिसको जाना जाता है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस यानी कि आईसीजे के नाम से। और दूसरा कोर्ट है जिसका जिस, जिसका गठन हुआ है रोम स्टैट्यूट यानी कि रोम अधिनियम के माध्यम से, उसको जानते हैं हम आईसीसी यानी कि international criminal court. International criminal court के वर्तमान में 124 मेंबर कंट्रीज हैं और 124 मेंबर कंट्रीज जो के ऊपर इनकी बात बाध्यकारी होती है। तो इसके जो प्रोसिक्यूटर हैं, अर्जी लगाई गई है कि इजराइल के राष्ट्रपति बेंजन बेंजामिन नेतन्याहू के खिलाफ अरेस्ट वारंट जारी कर दिए जाएं। आप देखते हैं ये tweet, ICC prosecutor Karim Khan announces applications for arrest warrant. Application लगाई गई है कि हमारे हमने जो है मामला सीधे सीधे उठा दिया है कि बेंजामिन नेतन्याहू के खिलाफ अरेस्ट वारंट जो है वो जारी किए जाएं। अपने ही चैनल पर आज से पहले भी हम एक सेशन आपके साथ साझा कर चुके हैं कि क्या इजराइल के राष्ट्रपति जो हैं वो गिरफ्तार हो सकते हैं। इसके ऊपर जो प्रतिक्रिया आती है बेंजामिन नेतन्याहू की, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी प्रतिक्रिया आती है। The outrageous decision by ICC prosecutor Karim Khan to seek arrest warrant against the democratically elected leaders of Israel is moral outrage of his historic proportions. कुल मिलाकर कहा गया है कि इनके द्वारा जो अरेस्ट वारंट जारी किए जा रहे हैं आईसीसी के द्वारा, वो बिल्कुल भी ठीक नहीं है। जो लोकतांत्रिक प्रक्रिया से चुने गए लीडर्स हैं उनके खिलाफ आपके द्वारा जो अरेस्ट वारंट जारी किए जा रहे हैं ये बिल्कुल ठीक नहीं है। No equivalence, no equivalence Biden सीधे निकल कर आते हैं कि हमास के जो लीडर्स हैं, हमास के लीडर्स के साथ बेंजामिन नेतन्याहू की तुलना बिल्कुल भी नहीं की जा सकती है। और अमेरिका के वर्चस्व को फिर से इस बात से एक बार चुनौती मिल जाती है, क्योंकि पहले भी जब खबर उठी थी कि नेतन्याहू के खिलाफ अरेस्ट वारंट जारी किए जा सकते हैं, तब भी अमेरिका के द्वारा कहा गया था कि आईसीसी के द्वारा किसी प्रकार का यदि कोई अरेस्ट वारंट जारी किया जाता है तो अमेरिका के द्वारा भी आईसीसी के लोगों के विरुद्ध कार्यवाही की जाएगी, सैंक्शंस लगाए जाएंगे। सैंक्शंस और इतनी धमकी वगैरह देने के बावजूद भी आईसीसी निकल कर आता है और अरेस्ट वारंट के लिए एप्लीकेशंस वगैरह तैयार कर देता है और तैयारी पूरी तरह से कर दी जाती है। आप देखते हैं इजराइल की तरफ से एक ऑफिशियल अकाउंट की तरफ से जानकारी आती है, we fundamentally reject the announcement from International Criminal Court, कि हम इस बात को पूरी तरह से खारिज करते हैं, अमेरिका की तरफ से ये बात निकल कर आई है। अब इसी बीच एक देश है नॉर्वे, जिसको इस सबके सबके बीच में कोई पूछ भी नहीं रहा था, नॉर्वे निकल कर आता है और वो कह देता है कि यदि आईसीसी के द्वारा नेतन्याहू के खिलाफ अरेस्ट वारंट जारी कर दिए जाते हैं और नेतन्याहू हमारे देश में आते हैं तो हम उन्हें फौरन फौरन गिरफ्तार कर लेंगे। इस बीच में जिस व्यक्ति, जिस देश को कोई पूछ भी नहीं रहा था, एक छोटा सा देश, यूरोपियन देश है, ऊपर ठंड में छोटा सा एक देश आपको दिखाई देता है, इतने सारे मेंबर कंट्रीज़ का कोई भी प्रतिक्रिया नहीं आती है, लेकिन नॉर्वे निकल कर आ जाते हैं और कहते हैं कि हम तुरंत जो है बेंजामिन नेतन्याहू को गिरफ्तार कर लेंगे। नेतन्याहू की गिरफ्तारी से पूरे इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के ऊपर क्या फ़र्क पड़ सकता है, आपकी क्या राय है इस बारे में कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं।
उम्मीद है साथियों पूरा सेशन आपको अच्छी तरह से समझ में आया हो, पसंद आया हो। वीडियो को लाइक करना, अपने साथियों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और अगर चैनल पर पहली बार पधारे हैं तो परिवार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।